नमस्कार आप देख रहें मुबाई यूस 24 और मैं हूँ रूपी नेकी और वक्त हो चुका है मिड़ी नियूस का नियायाले के पूर्व नियायधीस जस्ती चलमेश्वर ने कहा कि उच्चतम नियायाले में मामला लंबित होने के बावजूद सरकार चाहे तो राम मंदिय निर्माण के लिए कानून बना सकती है आपको बता दे कि नियाय मूर्थी चलमेश्वर ने यह टिपड़ी ऐसे समय में की है जब आयोध्या में राम मंदिय निर्माण का मार्गे प्रशष्ट करने के लिए कानून बनाने की मांग संकर रहा है और मिड़े की अगली ताज़ा खबर मध्य प्रदेश कॉंग्रेस को लेकर आ रही है जहां मध्य प्रदेश विधान सभाचुनाओ के लिए कैंडिडेट्स फाइनल कराने के दौरान दिगविजे सिंग और जोती रादित्व सिंधिया के बीच हुए विवात को सुलजाने के लिए यूपी ए चेर परसन सोनिय गांधी ने मध्यस्ता करते हुए राहुल गांधी वान्य निताओं के साथ कांग्रेस कोर कमीटी की बैठक में शामिल हुई इस दौरान उन्होंने दिगविजे सिंग और जोती रादित्व सिंधिया से बात की और मिड़े की अगली ताज़ा खबर पीएम नरेंद्र मोदी को लेकर आ रही है जहां 2019 लोग सभाचुनाओं के मद्दे नजर प्रधान मंद्री नरेंद्र मोदी को लेकर किये गए एक ओनलाइन सर्वे में दावा किया गया है कि देश और विदेश के 63 प्रतिशत से ज्या को लेकर आ रही है जहां करनाटक में लोग सभा की तीन और विदान सभा की दो सीटों पर उपचुनाओं के लिए आज मद्दान शिरू हो चुका है आपको बता दे कि सत्तर उड कांग्रेस जेडी एस गड़बंधन सरकार के लिए लिटमस डेस्ट माना जा रहा है आपको वो चुनेयायले में घूमने की चाहत रखने वाले लोगों के लिए सुप्रीम कोर्ट ने अपने दर्वाजे खोलते हुए कोर्ट गाइड़ टूर की शुरुआत की है जिससे कोर्ट घूमने के एक्शुक व्यक्ति इसके लिए सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट www.sci.gov.in के जरिये बुकिंग कर सकते हैं और मिड्डे के अगली ताजा खबर रिजरुव बैंक मामले को लेकर आ रही है जहां रिजरुव बैंक और सरकार में जारी तरातानी के बीच वित्त मंत्राले के आर्थिक मामलों के सचीव सुभास चंदरगर गने आर्बी आई के डिप्ट को लेकर आ रही है जहां वन्टांगिया मस्दूरों को विकास की मुख्यधारा मिलाने के लिए प्रियासरा तुत्र प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पिछले वर्ष की तरह इस बार भी अपनी दिवाली जंगलों में रह रहे वन्टांगिया परिवारों के बीच मनाएंगे और मिड़े के अगली तासा खबर मीटू मामले को लेकर आ रही है जहां पूर्व केंद्रिय मंत्री मजे अकबर पर दुरु विवहार का आरोप लगाने वाली पत्रिकार पलवी गगोई ने अकबर पर पलटवार करते हुए कहा दोनों के बीच कभी सहम से संबंद नहीं रहा आपको बता दे कि पूर्व मंत्री एमजे अकबर ने पलवी गगोई के आरोपो पर इसे आपसी सहमती से बना संबंद करार दिया था और मिड़े की अगली ताज़ा खबर पेट्रोल डीजल की कीमतों को लेकर आ रही है जहां पेट्रोल डीजल की मार से जूज रहे लोगों को आने वाले दिनों में और भी रहत मिल सकती है दरसल अंतरास्ट्रिय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में लगातार गिरावट जारी है ऐसे में पिछले 16 दिनों में पेट्रोल डीजल की कीमतों में जारी गिरावट आने वाले दिनों में भी और भी नीचे आ सकती है तो ये थी मिड़े की ताजा खबरे और ऐसे ही ताजा खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजे और सब्सक्राइब बटन के सामने जो नोटिफिकेशन बेल है उसे भी दबा दीजी ताकि आप भी रह सकें देश और दुनिया की तमाम खबरों से अपडेट